Hello everyone, welcome to True IAS and PCS. Continue करते हैं दोस्तों हम लोग psychology optional की डिस्कशन को, और आज के लेक्चर में हम लोग बात करेंगे what are some of the popular notions about the discipline of psychology. मतलब बेसिकली लोगों की धारणा या विचारधारा क्या है psychology एज अ डिसिप्लिन या psychology एज अ डोमेन को लेकर। इसको समझने के लिए हम कुछ रियल लाइफ एग्जांपल्स यहाँ पर पोर्ट्रे करेंगे, जो कि डिट्टो ये जो टेक्स्ट है वो तो NCERT से ही उठाया गया है, लेकिन इमेजेस के थ्रू मैं आपको बहुत अच्छी क्लैरिटी देने की कोशिश करूंगा। हर कोई पर्सन आज के ज़माने में अपने आप को साइकोलॉजिस्ट समझता है। किसी को कंसोल कर दिया, किसी की हेल्प कर दी, उनको लगता है कि हम तुम्हारी चीज़ें जितने अच्छे से समझते हैं उतने उतने अच्छे से तो तुम्हें कोई नहीं समझ सकता। तो बेसिकली अपने आप में एक प्रकार की हैप्पीनेस लेकर स्टोरी मेकिंग कर करके भाई मैं तो सबको जानता हूँ, मैं तो सबको समझता हूँ, मैं तो उसके बिहेवियर को ट्रैक कर सकती हूँ, मुझे पता है कि क्या सोच रही है, क्या सोच रहा है। हर एक बंदा बंदी आज के टाइम में साइकोलॉजिस्ट बने घूम रहे होते हैं। लेकिन जैसा कि आपको पता है ईशा, मैंने आपको बताया था, जब तक किसी के पास कोई डिग्री नहीं होती है प्रॉपर बीइंग अ साइकोलॉजिस्ट की, तब तक हम उस पर्सन को साइकोलॉजिस्ट नहीं कहते हैं। भले ही वो कितने अच्छी तरीके से आपको संभाल ले, आपके रवैये को समझ ले, बिहेवियर को समझ ले, वो तो बट ऑब्वियस ही बात है जो इस लेक्चर में हम सीखेंगे, किसी के बिहेवियर को प्रेडिक्ट करना कोई बहुत बड़ी बात नहीं होती है। आप किसी के साथ वक्त बिता रहे हो काफ़ी लंबे समय से, तो आपको उसके बिहेवियर का एक पैटर्न पता है। फिर पर्सन जो है, हम इसमें इस लेक्चर में ये भी जानेंगे कि अगर साइकोलॉजिस्ट हो तो फिर न्यूट्रल व्यू पॉइंट क्यों नहीं है। अगर आप किसी के दोस्त हो तो आपकी परेशानी में ईशा आपकी फ्रेंड को आपका ही पर्सपेक्टिव नजर आएगा सिर्फ, कि आप जो कह रहे हो वही सच बता रहे हो। हो सकता है गलती आपकी हो, आप बहुत सारी चीजों को छुपा रहे हो, लेकिन उसके दिमाग में धारणा फिट बैठी हुई है, नहीं नहीं मैं तो तेरे को जानती हूँ, तेरे को समझती हूँ, तेरे से तो कोई गलती हो ही नहीं सकती, वही तेरा जो बॉयफ्रेंड है, हस्बैंड है, तेरा जो फ्रेंड है वही मीन होगा, उसी ने तेरे साथ गलत करा होगा। ऐसी विचारधारा जो है आजकल लोग लेकर घूमते हैं। लेकिन coming back to that point, जो कि मैंने आपको ईशा बताया था कि किसी पर्सन के पास अगर psychology की डिग्री नहीं है और कोई पर्सन साइकोलॉजिस्ट बना घूम रहा है, तो हम ऐसे पर्सन को क्या कहते हैं? स्यूडो साइकोलॉजिस्ट। याद आया है ना? हम ऐसे किसी पर्सन को कहते हैं स्यूडो साइकोलॉजिस्ट। ठीक है, तो जैसा कि मैं बताया, एवरीडे लाइफ में ऑलमोस्ट हम में से हर कोई एक्ट ऐसे ही करता है कि जैसे हम साइकोलॉजिस्ट हों, क्योंकि जिन रिश्तों से, जिन लोगों से हम प्यार करते हैं, जिनको समझते हैं, जिनके साथ वक्त बिताना हमें पसंद होता है, तो उनके चेहरे पर एक हल्की सी शिकंज आ जाए या फिर उनके मैसेज बहुत लिमिटेड आने लगे, जैसा कि वो बिहेव नहीं करते हैं, या फिर हमसे लिमिटेड बात करने लगे, या उनकी टोन जो है हमें ऐसी साउंड हो कि वो बहुत लो वॉइस में बात कर रहे हैं, इमीडिएटली हमारी Psychology, हमारे दिमाग में कुछ क्लिक होता है कि हम उससे पूछते हैं, यार तू परेशानी, यार तू किसी परेशानी में है क्या, कुछ हुआ है क्या तेरे को आज, किसी ने तेरे से कुछ बोला है क्या, ठीक है। तो ये भी एक तरीके से साइकोलॉजिस्ट बने घूमने जैसे ही होता है। इसमें कुछ गलत नहीं है। अगर आप किसी से तो कुछ पूछ रहे हो, सामने वाला बताना नहीं चाह रहा है, लेकिन आपके थोड़ा सा फोर्स करने के बाद उसके मन की बातें बाहर निकल रही है, तो बातें शेयर करने से मन हल्का हो जाता है। लेकिन प्रॉपर वो पर्सन साइकोलॉजिस्ट है ही क्या? तो वो भाई बात ऐसी है कि वो पर्सन साइकोलॉजिस्ट आपके लिए हो सकता है, आपका काउंसलर हो सकता है, आपको कंसोल करने वाला हो सकता है, लेकिन रियल में वो हर किसी के साथ ऐसा कर ही लेगा या कर ही लेगी, ऐसा बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है और ऐसा पॉसिबल भी नहीं है। अल्टिल अनलेस उसने प्रैक्टिकल तरीके से एक साइंटिफिक डिसिप्लिन की तरह लेते हुए Psychology को स्टडी करते हुए काउंसलर की डिग्री या साइकोलॉजिस्ट की डिग्री को प्राप्त कराओ प्रॉपर ट्रेनिंग के अंदर, एक्सपर्टीज गाइडेंस के अंतर्गत। ओके, अब देखो क्या है, Psychology के डोमेन में हम ये समझने की कोशिश करते हैं कि कभी-कभार कोई जो पर्सन है वो पर्टिकुलर तरीके से बिहेव करते हैं, तो उसने उस पर्टिकुलर मैनर में बिहेव करा ही क्यों, वाई, ठीक है। जिस मैनर में उस पर्सन ने बिहेव करा, चाहे वो बंदा हो चाहे बंदी हो, लेकिन उसने उसी मैनर में बिहेव क्यों करा। और हम जो होते हैं, हम अपनी एक रेडीमेड एक्सप्लेनेशन के साथ आते हैं। हम जैसे मान लो कि कोई पर्सन है, मान लो ईशा ये आप हो, ठीक है, और ये आपकी कोई फ्रेंड है, और आप ऐसे दुखी बैठे हुए हो कि यार बहन तू चले जा, मुझे अभी कोई बात नहीं करनी, मुझे अभी कुछ नहीं बताना, लेकिन आप ऐसे सर पकड़ के बैठे हुए उसको जो है दिखाई दे रहा है कि आप दुखी हो और परेशान हो। ये तो किसी को भी समझ में आ जाएगा आपके इस बिहेवियर से कि आप दुखी हो, परेशान हो, या आपका सर दर्द हो रहा है, या आप कुछ सोच रहे हो, या किसी ने आपको हर्ट कर दिया, कुछ बोल दिया। अभी कुछ टाइम पहले आपका चेहरा कोई खिलखिलाते हुए देख रहा था, अब आप एकदम से सर पकड़, पकड़, पकड़ कर बैठ गए हो। लेकिन जो आपकी फ्रेंड होगी ना, तो वो कुछ रेडीमेड एक्सप्लेनेशन रखी होगी अपने दिमाग में, क्योंकि वो आपके डेली लाइफ की दिनचर्या को लेकर और आपकी लाइफ में कौन-कौन लोग हैं और ऐसा मूड आपके लिए, आपका जो है ऐसा मूड किन-किन इंसानों की वजह से प्रभावित हो सकता है, तो वो आपके सामने चॉइसेस रखना प्रेजेंट हो जाएगी रेडीमेड एक्सप्लेनेशन के साथ। अच्छा, इस पर्सन ने तेरे को कुछ ऐसा बोला क्या, घर पे कुछ बात हुई है क्या, ऐसा हुआ है क्या, आज वर्क प्लेस में कुछ हुआ क्या, आज पढ़ाई में कुछ हुआ क्या, आज टेस्ट में कुछ हो गया क्या। तो पर्सन आपके सामने, आपकी फ्रेंड आपके सामने, क्योंकि वो आपको जानती है, तो जितनी भी दिमाग में बातें उसके आ सकती हैं कि इससे रिलेटेड टॉपिक कोई होगा इसके दिमाग में जो उसको सता रहा है, तो वो situation A B C D E F N N number of situations आपके सामने रखेगी ताकि उसका तुक्का फिट बैठ जाए। और फिर पर्सन अपने आप को ये बोलकर खुश होता है कि देखा, मुझे पता था कि तू दुखी है, तो भाई उसमें कौन सी बड़ी बात है, ठीक है।
अब सिर्फ इतना ही नहीं, हम बहुत बार जर्नली ह्यूमंस को और ह्यूमंस के बिहेवियर को समझने के लिए अपनी खुद की थ्योरी भी बना लेते हैं। देखो, जैसा कि मैंने आपको बताया था ईशा प्रीवियस लेक्चर के अंदर, इंसानी दिमाग को समझने के लिए क्या कोई एक कॉमन थ्योरी है वर्ल्ड में? Psychology एज अ डिसिप्लिन के थ्रू ह्यूमन बिहेवियर को समझने के लिए, ह्यूमन की Psychology को समझने के लिए एक पर्टिकुलर थ्योरी हो सकती है क्या? वो पॉसिबल ही नहीं है, अभी तक तो नहीं है। देखो पॉसिबल फ्यूचर मुझे तो पता नहीं, और वो इसलिए हो भी नहीं सकती पॉसिबल, जिसके चांसेस 99.99% हैं कि वो पॉसिबल नहीं हो सकती कि एक कॉमन थ्योरी आ जाए ह्यूमन बिहेवियर को प्रेडिक्ट करने के लिए, उसको एक्सप्लेन करने के लिए, बिकॉज हर एक पर्सन की पर्सनैलिटी अलग है। और जैसा कि मैं आपको हजारों बार बता चुका हूं, हर किसी पर्सन की यूनिक पर्सनैलिटी उसके यूनिक एक्सपीरियंस की वजह से होती है, क्योंकि सबकी लाइफ में सबका एक्सपीरियंस सब लोगों के साथ अलग-अलग होता है। तो उनके दिमाग में क्या बात बैठ गई है किसी एक पर्सन को लेकर, वो चीज बहुत अलग होगी एज कंपेयर टू कि सेम पर्सन को लेकर मेरे दिमाग में क्या बैठ, बात बैठ गई है। किसी के साथ मेरी एक मीटिंग हो सकता है मुझे याद भी ना रहे, लेकिन वही इंसान हो सकता है जीवन भर आपके लिए एक सरदर्दी बन जाए, या फिर जीवन भर वो पर्सन की छवि एक ऐसी बन जाए आपके दिमाग में जिसको आप जीते जी कभी भुला ना पाओ। और मैं हो सकता हूँ कि मुझे याद भी ना आए कि भाई उस पर्सन से मैं कब मिला था, किसी पार्टी में मिला हूँ, मुझे तो कोई बात नहीं उसकी याद है, मुझे तो कुछ उसकी लुक्स याद भी नहीं आ रही है, मुझे तो उसका नाम तक याद नहीं है। लेकिन किसी किसी के लिए वो सेम चेहरा, उसकी सेम बातें, किसी का फोन नंबर इतनी गहरी तरीके से दिमाग में पकड़ बना लेते हैं कि मान लो जब तक वो पर्सन उसकी लाइफ में है तब भी वो उसको प्रभावित करता है वो चीज़, और जब वो पर्सन उसकी लाइफ से दूर चला गया तब भी वो चीज उसको तंग करती है, उस पर्सन को सताती है, दिन रात का डायलेमा देती है, उसको सपनों में टॉर्चर करती है उसकी मेमोरी। तो हम बहुत बार दूसरे इंसानों को भी प्रेडिक्ट करने के लिए, उनके बिहेवियर को प्रेडिक्ट करने के लिए अपनी खुद की थ्योरी बना लेते हैं। अब खुद की थ्योरी कैसे? मान लो एक लड़की के साथ किसी एक लड़के ने गलत करा, ठीक है, तो वो लड़की ऑलमोस्ट हर एक लड़के को, ऑलमोस्ट हर एक मेल को गलत ठहराती है कि मर्द तो सारे ऐसे ही होते हैं, लड़के तो सारे ही ऐसे ही होते हैं, there is nothing special in any guy. तो हो सकता है कि वो अपनी खुद की थ्योरी बना ले। और मान लो सोने पे सुहागा बात तभी हो जाए कि जब इस पर्सन का पर्सन ए का दिल टूटा हुआ है या किसी बात से दुखी है, और पर्सन बी जिससे ये यहाँ पर इमेज में आप देख पा रहे हो वीडियो कॉल पे बात कर रही है, दोनों के साथ सेम प्रकार का एक्सपीरियंस हो रखा है, तो इनका जो बात करने का जो कनेक्शन है वो ऑलमोस्ट ऐसा हो जाए कि बी कुछ ए से बोले तो बी उसको वेरीफाई कर रहा है, वैलिडेट कर रहा है, और ए पर्सन कुछ बी से बोले तो बी उसको, जो बी कुछ बोले ए को तो ए वेरीफाई वैलिडेट कर रहा है, और ए बी से कुछ बोले तो बी वेरीफाई या वैलिडेट कर रही है। ये भी हो सकता है, ठीक है, क्योंकि जैसे कि होता है ना कि कहते हैं कि अ, दो लोगों के दिल जब एक ही एक्सपीरियंस के साथ मान लो टूटे हों, एक प्रकार से टूटे हों, तो वो एक दूसरे के लिए बहुत अच्छा मरहम बनने की कोशिश करते हैं। उनकी बातें जो होती हैं हमारे दिलो दिमाग पर जख्म लगाने की कोशिश करती हैं। तो हम अपनी ह्यूमन बिहेवियर को लेकर बहुत बार खुद से भी थ्योरी दे देते हैं। Coming back to the same example, आपकी फ्रेंड है, ठीक है, आपके साथ है, आपकी बचपन की फ्रेंड है, आपकी बेस्टी है, बिल्कुल मान लो बेस्ट फ्रेंड है आपकी। तो यहाँ पर गलती अगर आपकी भी हो ना, लेकिन आपको जिसने हर्ट करा है ये हमेशा आपको कंसोल करते हुए यही बोलेगी नहीं यार तू ठीक है, तेरा वो ब-, जो फ्रेंड है, वो बॉयफ्रेंड है, जो हस्बैंड है, उसकी गलती होगी, तेरे घर वालों की गलती होगी, तेरे इन लॉज की गलती होगी, तेरे उस फ्रेंड ने ऐसा करा होगा तेरे साथ, तेरी उस फ्रेंड ने तेरे खिलाफ चुगलियां करी होंगी इसलिए तू परेशान होगी। तो यहाँ पर अगर गलती आपकी भी है ना, लेकिन ये आपको हमेशा मतलब किसी भी पॉइंट पर गलत क्यों नहीं बोलेगी, हमेशा आपको सही क्यों ठहराएगी? बिकॉज ये आपके बिहेवियर को या आपके साथ तालमेल बनाने के लिए अपनी खुद की थ्योरी डेवलप कर चुकी है दिमाग में कि आ, ईशा तो ऐसी है, मैं उसके बारे में गलत नहीं सुन सकती। अब जब आप पर्सन बोल ही रहा है कि सही और गलत का तो मैं निर्णय करूंगा ही नहीं इस पर्सन को लेकर, मैं इसके बारे में कुछ भी गलत नहीं सुनूंगा, तो यानी कि आपने अपनी आंखें तो बंद कर ली। और साइकोलॉजिस्ट ऐसे तो कभी डील करते ही नहीं है किसी सिचुएशन के साथ। आपकी गलती अगर होगी और आप अपने रवैये की वजह से प्रभावित हो रहे हो, मान लो यहां पर इस लड़की का ब्रेकअप हो गया है और ब्रेकअप का कारण भी ये लड़की खुद है कि ये जो है प्रॉपर टाइम नहीं दे पा रही थी, या फिर बदतमीजी से बात करना, रूडली बात करना, इल बोलना, ठीक है, अपने बॉयफ्रेंड को, अपने हस्बैंड को, तो हो सकता है इसका डाइवोर्स हो जाए या इसका ब्रेकअप हो जाए। अब उस पॉइंट पर जो सामने पर्सन बैठा हुआ है, यहां पर इसको मीडिएटर की तरह काम करना चाहिए, सामने वाले का भी पक्ष सुनना चाहिए, लेकिन ये एक जनरलाइज थ्योरी दिमाग में बनाकर बैठी हुई है इस लड़की के लिए कि नहीं बहन तू तो जो बोलेगी वही ठीक होगा, वही पत्थर की लकीर होगा, मैं तेरे खिलाफ कुछ गलत नहीं सुन सकती, मैं तेरे खिलाफ कुछ इल नहीं सुन सकती। तो भाई this is not the trait of a trait of being a psychologist, this person is purely acting like a pseudo psychologist. तो पॉइंट यहां पर यह है, मान लो एक पर्सन जो, एक पर्सन जो है अपने दिमाग में एक विचारधारा रखा हुआ है कि अगर मुझे किसी वर्कर से उसकी परफॉर्मेंस बेटर चाहिए एज कंपेयर टू जितना काम वो पास्ट में करते हुए आया है मेरी फैक्ट्री के लिए, मेरी फर्म के लिए, मेरे ऑफिस के लिए, मुझे उसकी परफॉर्मेंस अभी प्रेजेंट टाइम से या पास्ट में जितना उसने काम करा उससे बेटर चाहिए, तो मुझे उसको पुश करना पड़ेगा, मोटिवेट करना पड़ेगा।
अब कुछ कुछ लोग तो ये भी मानते हैं कि वर्कर कम्युनिटी जो होती है, जो लोग काम करते हैं, जो वर्कर्स होते हैं, उनके साथ एक ट्रेट जुड़ा होता है कि वो लेजी होते हैं, इस वजह से उनकी इनकम कम होती है, इस वजह से वो जीवन में सफल नहीं हो पाते, बहुत ज़्यादा कमा नहीं पाते, क्योंकि मालिकों का ऐसा मानना रह सकता है, हो सकता है कि ऐसा हो कि मालिक जो है वो ये माने कि वर्कर जो है वो तो निचोड़ने की चीज़ है कि उनसे तो जितना मर्जी काम निकलवाओ निकलवाओ, कम से कम उनको पे स्केल दो। और कुछ लोग ये भी मान सकते हैं कि वर्करों को डांटना, गाली देना सिर्फ काफ़ी नहीं है, डंडा उठा के अच्छे से चमका दो उनको, ठीक है, मारने की बात है तो मारो भी, चाहे भले ही शोषण करके आप उनसे काम निकलवाओ अपनी फैक्ट्री का, अपनी इंडस्ट्री का, अपने फर्म का, अपने ऑफिस का, लेकिन ये जस्टिफाइड है क्योंकि इनके साथ एक क्वालिटी जुड़ी हुई है लेजी। लेकिन आप खुद भी जानते हो, इतना तो आप भी समझ सकते हो, बड़ी सारी पॉपुलर थ्योरीज ये कहती है कि ह्यूमन बिहेवियर को अगर आप एक कॉमन सेंस के बेसिस पर देखने की कोशिश करोगे और एक कॉमन थ्योरी के बेसिस पर देखने की कोशिश करोगे तो दुनिया में सभी लोग क्या इस चीज को ट्रू मानेंगे क्या? बताओ। साइंटिफिकली अगर इस चीज को इन्वेस्टिगेट करा जाए ईशा कि वर्करों को डंडे से पीट पीट के काम करवाना चाहिए, वर्कर टिकेंगे आपके यहाँ? नहीं ना। अब जैसे एनिमल मूवी के अंदर एक सीन आता है, उसके जो रणबीर कपूर के पापा, जो कि अनिल कपूर का, अनिल कपूर ने जिसका रोल प्ले करा है इसके पापा का, तो उनकी जो है फैक्ट्री होती है, है ना, इंडस्ट्री होती है स्वास्तिक, वहां पर जब उनको गोली लग जाती है तो वर्कर जो है वो स्ट्राइक पे चले जाते हैं, काम करना बंद कर देते हैं, बेसिकली वो डीमोरलाइज हो जाते हैं। तो ये जाकर एक शानदार स्पीच देता है रणबीर कपूर और वर्करों के अंदर दोबारा से उत्साह आता है और वो बोलते हैं कि नहीं, हम कल से फिर से काम करेंगे, हम दोबारा से मोटिवेटेड हैं काम करने के लिए। तो यहाँ पर क्या इसने गोलियां चलाकर या लाठियां बरसाकर वर्करों से काम करवाया क्या? नहीं ना। प्यार से जो बात जहां पर हो सकती है वो आप फोर्सफुली इंसान से करवा भी लो और सामने वाला इंसान हो सकता है उसका विरोध ना भी करे, क्योंकि बात उसकी रोटी के ऊपर आ जाए, बात उसकी कमाई के ऊपर आ जाए, बात उसकी इस चीज़ के ऊपर आ जाए कि भाई इस जगह पर काम कर कर मेरे बच्चों के पेट में दो वक्त की रोटी पहुंचती है, उनकी स्कूल की फीस जाती है, तो मुझे चुप रहना चाहिए, मुझे दो चार गालियां, दो चार लाठियां खा भी लेनी चाहिए। लेकिन ऐसे वो पर्सन आपके वर्क प्लेस को कभी अपना घर मानकर काम नहीं करेगा या करेगी। अगर आप बदतमीजी किसी के साथ दिखाओगे, ऐसा होता है। ये तो जनरली एक Psychology की एक Psychology की पर, Psychology के पर्सपेक्टिव से एक ट्रेट है, इसको तो कोई भी प्रेडिक्ट कर सकता है। किसी के विल के अगेंस्ट, किसी की इच्छा के अगेंस्ट अगर आप किसी से कोई भी काम करवा रहे हो तो वो पर्सन जो है आपको अपना समझकर या जो काम करवा रहे हो उसमें पूरी के पूरी के पूरी तरीके से दिल लगी दिखाकर, दिल पूरा का पूरा लगाकर, जैसे कहते हैं ना कि putting one's heart and soul into that work completely, वो पर्सन फिर वैसा काम करेगा ही नहीं या करेगी ही नहीं आपके लिए। ठीक है, यहां तक ईशा बात क्लियर?
कुछ और एग्जाम्पल डिस्कस करते हैं, ठीक है। अब देखो क्या है, एक कॉमन सेंसिकल एक्सप्लेनेशन यानी कि कॉमन सेंस के बेसिस पर एक एक्सप्लेनेशन ह्यूमन बिहेवियर की ईशा ये भी दी जाती है कि जो ह्यूमन बिहेवियर है ना, अगर हमें उसको प्रिडिक्ट करना है तो वो प्रिडिक्शन इतनी इजी नहीं है, इतनी इतनी इजी तरीके से पॉसिबल नहीं है, वो ना हाइंडसाइट के ऊपर बेस्ड होती है। Isha, do you understand this English term hindsight? पता है इसका मतलब क्या होता है? नहीं सुना तो होगा लेकिन याद नहीं आ रहा होगा, है ना। मैं बता देता हूं। देखो, जब कोई सिचुएशन है, हाइंडसाइट एक ऐसी कंडीशन होती है कि जब कोई सिचुएशन है वो अकर हो चुकी है, मतलब वो हो चुकी है, तो आप उसके रिजल्ट को या फिर आप उस सिचुएशन के आउटकम को बेसिकली क्या कर रहे हो, स्टडी कर रहे हो। आप पहले से प्रेडिक्ट करके नहीं बैठ सकते कि अगर परिस्थिति ये आएगी तो ऐसा दिमाग में मेरे या सामने वाले की उस परिस्थिति में हलचल चलेगी और पर्सन का रिएक्शन ऐसा ऐसा होगा या ऐसा बिहेवियर उसका निकलेगा। ये चीज दूसरों के बारे में कहना तो बहुत दूर है ईशा, हम इंसान जो है दूसरों के बारे में प्रेडिक्शन करें बाद में, वो तो बहुत दूर की बात है। अपने बारे में हम प्रेडिक्ट कर सकते हैं अपना बिहेवियर कि कोई सिचुएशन अगर हमारे सामने आए तो how will we, मतलब how we will be reacting in front of that situation. नहीं ना, अभी आप आराम से बैठे हुए हो, ठीक है, मान लो एकदम से आपके कंधे पर आकर दो छिपकली गिर पड़े, ठीक है, एकदम से आपकी चीख निकलेगी, तो आपको पता है क्या कि पहले से इस बिहेवियर के लिए प्रेडिक्ट रहना है मैंने कि छिपकली गिरेंगी तो चिल्लाना नहीं है, अभी मेरी क्लास चल रही है, नहीं ना। तो common sensical explanation human behaviour की है कि ह्यूमन बिहेवियर हमेशा हाइंडसाइट के ऊपर बेस्ड होते हैं, यानी कि हमेशा Psychology में किसी भी पर्सन के चाहे अपने खुद के बिहेवियर को जब हमें एनालाइज करना होता है, इंटरप्रेट करना होता है, उसको समझना होता है ना, आप वो पूरी सिचुएशन का तो अंदाजा लगा ही नहीं सकते, आप सिर्फ रिजल्ट या आउटकम को ही स्टडी कर सकते हो, और उसके बाद भी सामने वाले के बिहेवियर को अपने बिहेवियर को बहुत लिटिल वे में एक्सप्लेन कर सकते हो। आपको लगेगा जरूर यार मैंने ऐसा क्यों बिहेव करा, मुझे ऐसा नहीं बोलना चाहिए था उससे, या फिर मुझे ऐसा रिएक्ट नहीं करना चाहिए था, यार कितना ऑकवर्ड हो गया उस सिचुएशन के अंदर मेरा ऐसा बोलना या रिएक्ट करना या मेरा एकदम से चिल्लाना छिपकली गिरने के बाद। लेकिन उसमें आप क्या ही कर, क्या आप कर सकते हो। कुछ चीज़ें बहुत स्पॉन्टेनियस होती हैं, कुछ चीज़ें बहुत मूड के बेसिस पर काम करती हैं, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि जिसमें हमारा भी कंट्रोल नहीं रहता, हम बोलना कुछ और चाहते हैं, बोल कुछ और देते हैं, सामने वाले को हर्ट नहीं करना चाहते, हर्ट कर देते हैं। जहाँ पर हमें उसको सुनाना होता है बहुत तगड़ा, लेकिन सामने वाला अगर हमारे सामने रो दे और अगर हम उस पर्सन से प्यार करते हैं तो भले ही गलती उसकी और हमारे मन में उसके लिए बहुत ज़्यादा एक वॉल्केनो फूट रहा हो कि भाई तू मेरे को मिल और हम भाई तेरे को अच्छे से बजाएंगे, इतना सुनाएंगे इतना सुनाएंगे तेरे कानों से खून निकलेगा, लेकिन आप ढीले पड़ गए तब। तो इंसान अपने बिहेवियर को कभी आराम से प्रेडिक्ट नहीं कर पाता, दूसरों के बिहेवियर को प्रेडिक्ट करना तो बहुत दूर की बात है। ठीक है, अब देखना यहाँ पर एक एक स्टोरी है, यहाँ पर एक बेसिकली एग्जाम्पल है यहाँ पर। ठीक है, मान लो कि आपका कोई बिल्कुल परम मित्र है, ठीक है शाह, बिल्कुल इतना अच्छा दोस्त है आपका। अब वो दोस्त बेसिकली ऐसा है कि स्टोरी के लिए हम ये बोल रहे हैं कि आपको उससे कहीं ना कहीं मन में प्यार है, उसको भी है, दोनों आप लोग ये वाली बात जानते हो, लेकिन एक दूसरे को I love you बोलने में थोड़ी सी देर हो गई। क्यों देर हो गई? इस लड़के का, इस लड़के के पापा का किसी एक जगह पर ट्रांसफर हो गया, ठीक है, और अब ये आपका शहर छोड़कर आपसे काफी दूर जा रहा है। हो सकता है स्टेट इसकी चेंज हो रही हो, या हो सकता है कंट्री छोड़कर जा रहा हो, इंडिया छोड़कर बाहर सेटल होने जा रहा हो। ठीक है, अब ये पर्सन चला गया जो आपका बेस्ट फ्रेंड था, आपने इतने पल साथ गुजारे थे, हर चीज़ एक दूसरे के साथ शेयर करते थे, उठना साथ में, बैठना साथ में, खाना पीना साथ में, हर मूवमेंट साथ में। अब ये पर्सन आपसे चला गया दूर। अब यहां पर हमें स्टडी इस चीज़ को करना है कि आपकी अट्रैक्शन इस पर्सन के लिए क्या होगी। अब एक झटके में जवाब देने वाले लोग तो यही सोचेंगे, यार हम तो उसको बहुत मिस करेंगे, ये मोमेंट तो हम इसके साथ कभी भूल नहीं पाएंगे, वो यादें जो हैं वो हमेशा सताएंगी, और हम वेट करेंगे कि कभी ना कभी तो ये वापस आएगा, या फिर जो हमारे बीच में पल अधूरे रह गए हम उनको बिताएंगे। लेकिन ऐसा हमेशा तो नहीं होता। अब यहां पर इस सिचुएशन के अंदर दो बातें सामने आ सकती हैं। दो बातें कि अगर हमें उस क्वेश्चन को आंसर करना है ना कि आपका अट्रैक्शन होगा क्या इसके प्रति। अभी तो इमेज देखकर ये लग रहा है जो मैंने स्टोरी बताई कि नहीं नहीं भाई बहुत याद आएगी, रह नहीं सकते तेरे बिना, मर जाएंगे तेरे बिना, ऐसी फीलिंग आएगी। लेकिन इसको, इस फीलिंग को उजागर करने से पहले जरा रुक जाते हैं। दो तरह के लोग होंगे। एक जो होगा, ऐसे लोग होते हैं, दुनिया देखो फास्ट फॉरवर्ड है, और दुनिया जब फास्ट फॉरवर्ड नहीं भी थी तो ह्यूमन साइकोलॉजी का देखो कोई भरोसा नहीं होता।
आप अगर किसी से बहुत ज़्यादा अटैच्ड हो, ज़रूरी नहीं वो सेम पर्सन आपसे अटैच उतने ही लेवल पर हो। आपको किसी के होने या ना होने से हो सकता है बहुत फ़र्क पड़ता हो, सामने वाले को फ़र्क पड़ता हो, लेकिन टेम्पररी बेसिस पर जब तक आपका चेहरा, जब तक आपके चेहरे की तस्वीर उस पर्सन की आंखों के सामने थी तब तक तो वो आपका था, लेकिन हो सकता है कि उसके बाद पर्सन चुटकी भर का टाइम पीरियड भी ना लगाए मूव ऑन करने के लिए। भले चाहे वो फ्रेंडशिप हो, चाहे बेस्ट फ्रेंडशिप हो, चाहे लवी डवी रिलेशनशिप हो, चाहे कुछ भी हो, लेकिन बहुत बार लोग ऐसे होते हैं कि वो मूव ऑन भी नहीं कर पाते हैं, वो उस दोस्ती को भी नहीं भूल पाते हैं, और वो साफ तरीके से दुनिया में एक चीज़ बोलते हुए चलते हैं कि भाई उस पर्सन की जगह कोई नहीं ले सकता। संसार में कैसा भी चेहरा हमारे सामने आ जाए, कितना भी ब्यूटीफुल, कितना भी मतलब एक तरीके से हैंडसम चेहरा या कोई कितनी भी ब्यूटीफुल लड़की, कुछ भी हमारे सामने आ जाए, लेकिन हमारे बेस्ट फ्रेंड की जो जगह है वो कोई भी नहीं ले सकता, या फिर जिससे हम प्यार करते हैं उसकी जगह कोई नहीं ले सकता। अब एक पर्सन यहाँ पर हो सकता है कि उसकी psychology कुछ ऐसी काम करे कि जब जिससे वो उनकी बहुत गहरा गहरी दोस्ती थी, गहरा रिलेशनशिप था, वो उनसे दूर चले गए। एक पर्सन बहुत जल्दी ये बोलते हुए मूव ऑन कर जाए, out of sight out of mind. जैसे ही मेरी नज़रों के सामने से कोई इंसान जाता है वो हमारे दिमाग से भी बाहर निकल जाता है, हमें इतना फ़र्क नहीं पड़ता, हम तो ज़माने के साथ साथ चलते हैं, हमें तो ज़िंदगी के मोड़ में जो टकराता चले, जो मिलता चले, हम उसका हाथ थाम कर आगे नई स्टोरीज बनाते रहते हैं। एक तो ये इस मेंटालिटी के पर्सन्स होते हैं, इस प्रकार की psychology के पर्सन्स होते हैं। दूसरे वो लोग जो कि ये कह सकते हैं कि भाई जितना ज़्यादा तुम हमसे दूर जा रहे हो उतना ज़्यादा हमारा दिल जो है तुम्हारे लिए बेचैन हो रहा है, ठीक है। और अगर तुम डिस्टेंस से तो नहीं, डिस्टेंस तो तुम दूर भी चले जाओ, दुनिया के किसी भी कोने में बैठे हो, हम हमारी दोस्ती या मेरी लाइफ में तेरी प्लेस कोई नहीं ले सकता, हो सकता है पर्सन ऐसा बोले, लेकिन पर्सन के लिए डिस्टेंस का मतलब यहाँ पर यह भी हो सकता है कि वो फिजिकल डिस्टेंस नहीं, लेकिन अगर तुम मेरी लाइफ से चले गए तो मुझे वो चीज़ साइकोलॉजिकली बहुत इम्पैक्ट करेगी, और हो सकता है पर्सन ये कहे कि मैं टूट जाऊंगा या टूट जाऊंगी हमेशा के लिए, फिर वो जगह हमेशा के लिए, वो दिल के दरवाजे हमेशा के लिए किसी के लिए भी बंद हो जाएंगे, कोई वहां पर एंटर नहीं कर सकता उसके बाद, ठीक है। लेकिन ऐसा हो सकता है कि आप सोचो और आपके दूर जाने के बाद सामने वाले के जीवन में पल भर का समय भी ना लगे और कोई एंटर कर जाए। जैसे ईशा, एक वो शायरी वाली एक कहावत है ना, ठीक है, सुनी होगी आपने कहीं ना कहीं, आप जिससे सारा दिन इश्क करने में मशरूफ है वो सिर्फ आपका ही है, इस बात का कोई प्रूफ है?
इस सब्जेक्ट की मतलब ब्यूटी जो है वो ईशा इसी बात में है, कहने के लिए psychology optional है, लेकिन कोई भी बात मैं, अ, विदाउट कंटेक्स्ट ऐसे नहीं पढ़ा रहा हूँ, ये सब कुछ NCERT के अंदर गिवन है। मैं तो सिर्फ यहाँ पर इमेजेस के सहारे के यूज कर रहा हूँ और ऐसी ही बातें एग्जाम के अंदर हमें लिखनी है, बिकॉज ह्यूमन psychology के अंदर होता क्या है, खाना पीना, रिश्ते, लव, ब्रेकअप, डाइवोर्स, सेक्स, यही सब तो चलता है पूरी जीवन में। ये दो चार चीजें ही तो होती हैं उसी के बेसिस पर वो। अब क्योंकि बात यहाँ पर ह्यूमन psychology के बारे में है तो इंसानों के जीवन के घटनाक्रम को साइड रखते हुए इस सब्जेक्ट की डिस्कशन तो हो ही नहीं सकती, और NCERT का टेक्स्ट है डिट्टो ये, ठीक है। तो बेसिकली क्या है कि यहाँ पर दो अलग-अलग प्रकार के पर्सन हैं, एक जिनके जीवन से कोई दूर गया तो वो उसको कभी भूल नहीं पाए, और एक जब उनके जीवन से कोई दूर गया तो उनको ऐसा लगता है भाई तुम हमारी नज़रों से दूर तो दिमाग से भी दूर। यहाँ पर कोई पर्सन की कोई हेटरेट नहीं है, लेकिन पर्सन को मूव ऑन करने में वक्त नहीं लगा और हो सकता है सामने वाला कभी ना कर पाया बेचारा, ठीक है। तो both of them make opposite statements. अब सवाल ये उठता है कि इनमें से कौन सी चीज़ सही है, कौन सी चीज़ ट्रू बैठती है, ठीक है। एक पर्सन ऐसा है कि वो बेचारा आंखें बंद करता है, आंखें खोलता है तो उसको एक ही चेहरा दिखाई देता है, ठीक है। और यहां पर पर्सन की लाइफ से जब पर्सन जो है, ये लड़की इस लड़के से मान लो दूर हुई, ठीक है, और इसकी लाइफ में कोई और आ गया पलक झपकते ही, लेकिन वहीं पर एक लड़की है जो कि ऐसी है कि उसके दिल में कोई जगह नहीं बना सकता। वो पर्सन उसकी लाइफ में रहे ना रहे, फिजिकली पास रहे या ना रहे, लेकिन उसकी कमी को वो आज भी महसूस कर सकती है। वो फीलिंग, वो टच, वो केयर कहने को उसको बहुत सारे लोग दे सकते हैं, उसकी मम्मी है, पापा हैं, बेस्ट फ्रेंड है, गली मोहल्ले में लोग हैं, कोचिंग सेंटर में उसके कोई अच्छे दोस्त हैं, वो हैं, लेकिन एक खास पर्सन उसकी जगह हो सकती है कि कोई ना ले पाए, और वो भले ही उसके सामने नहीं है लेकिन वो उसकी प्रेजेंस को फील कर सकती है। अब ऐसे अलग-अलग तरीके के लोग होते हैं। हम यहाँ पर किसी को गाली नहीं दे रहे हैं, हम यहाँ पर किसी को कोई सही और गलत नहीं ठहरा रहे हैं, हम यहाँ पर किसी को ऐसा नहीं बोल रहे हैं कि भाई ये तो भाई अपनी मतलब ही निकली लड़की, ये लड़का मतलब ही निकला, वो गोल्ड डिगर निकली, ऐसा निकला वैसा निकला। नहीं, हम यहाँ पर कैरेक्टर, अ, असैसिनेशन नहीं कर रहे हैं किसी का। हम यहाँ पर सिर्फ ये जानने की कोशिश कर रहे हैं कि सेम सिचुएशन के अंदर दो प्रकार के पर्सन की दो अलग-अलग तरीके से psychology कैसे काम करती है। अब यहां पर आप जिस भी एक्सप्लेनेशन को चूज करते हो तो वो इस चीज के ऊपर डिपेंड करती है आपकी एक्सप्लेनेशन कि आपकी जिंदगी में होगा क्या अगर आपका फ्रेंड जो है वो आपको छोड़ के कहीं चला जाए, या तो आपके जीवन से चला जाए या फिर फिजिकली दूर चला जाए और आपको पता है कि दोबारा इससे जीवन में मिलना संभव नहीं है, इतनी दूरियाँ हो गई हैं और जब तक भाई ये पर्सन हो सकता है वापस लौट कर आए तब तक मेरे जीवन के नुमाइने बदल चुके हों, मेरी शादी हो चुकी हो और बहुत कुछ लाइफ में हो चुका हो, हम छोटे हैं तब वो बचपन का प्यार था, बहुत सारी चीज़ें हैं, तो यहाँ पर जो है वो पर्सन मूव ऑन कर जाए। ठीक है, तो सपोज मान लो कि आपको एक जब वो फ्रेंड छोड़कर गया कि और उसी जब आप, आपका फ्रेंड आपको छोड़कर गया उसी दौरान आपने एक नया दोस्त या कोई नया ग्रुप जो है वो बनाया और वहाँ पर जो लड़की मान लो अभी तक दुखी थी लेकिन उसके फ्रेंड के जाने के बाद कुछ दिन तक अब वो कॉलेज जाना शुरू करती है, उसका नया ग्रुप बनता है, वो अपने गैंग के साथ हैंग आउट करना शुरू करती है, तो उसके लिए जो अभी तक मेमोरीज उसको हॉन्ट करती थी उसके फ्रेंड के लिए, जो उसका दिल दुखता था जब वो रोती थी, उसको मैसेज करती थी, तो अब ये भी हो सकता है कि अब उसका मैसेज जो है वो एक दिन में पंद्रह पंद्रह जाते थे, अब पंद्रह दिन में एक भी मैसेज ना जाए, क्योंकि पर्सन कर जाता है मूव ऑन। और मूव ऑन सिर्फ रिलेशनशिप से नहीं होता दोस्तों, मूव ऑन यादों से भी होता है, मूव ऑन दोस्ती से भी होता है, मूव ऑन घर परिवार के रिश्ते नातों से भी होता है। बेसिकली मूव ऑन आपकी एक अटैचमेंट की फीलिंग को दर्शाता है कि आपकी डोरी किसी रिश्ते में कब तक बंधी हुई है, कब तक फंसी हुई है, और वो धागा आप कितनी जल्दी लूज कर देते हो या टाइट होल्ड ऑन करके रखते हो वैसा का वैसा, उसे ढीला करते जा रहे हो, या फिर वक्त जैसे जैसे बीत रहा है आप उसको और मजबूत करते जा रहे हो, क्योंकि यादों की गहराइयाँ आपकी और ज़्यादा psychology में जगह बना रही हो। और किसी किसी के लिए जब psychology या एक्सपीरियंस उस पर्सन के एम्प्टी हो गए, उस पर्सन के साथ जो उसको छोड़कर गया, तो उसके दिमाग में, उसकी psychology में जगह बनने लगे किसी और के लिए। तो यहाँ पर जो सेइंग अभी हम बोल रहे थे, जो बात थी कि out of sight out of mind, ये वो लोग यूज करेंगे, हाँ, मतलब आप या तो ये अपने लिए यूज करोगे या सामने वाले के लिए, ये एक्सप्लेन करते हुए कि भाई आपकी लाइफ में अगर कोई नया फ्रेंड आया या आई तो आप जो है प्रीवियस रिश्ते को भूल जाओगे, क्योंकि आपकी psychology ऐसे वर्क करती है, नज़रों से जो बाहर तो वो दिमाग से भी बाहर। ठीक है, लेकिन मान लो कि आप एक नया फ्रेंड नहीं बना पाए, ठीक है, तो आप जो है you will keep remembering your friend fondly, ठीक है, फिर आप जो है अपनी स्टोरी मेकिंग में जो है फंस जाओगे और फिर हो सकता है कि आप उसी पर्सन के बारे में सोचते रहो, सोचते रहो, सोच सोच के इतने पागल हो जाओ कि आप जो है नशे पत्ते की आदत में भी पड़ जाओ कि आप स्मोकिंग, ड्रिंकिंग और इन सब में आ जाओ, क्योंकि आपका एक प्रकार से हो सकता है कि अटैचमेंट होगा, या फिर कोई बात बोली रह गई होगी, या फिर उसको प्रपोज करना बाकी रह गया होगा, और वो आधी अधूरी जो चीज़ें रह गई हैं तो वो पर्सन को हॉन्ट करती हैं कि भाई अब तो वो नई जगह चली गई, अब तो उसको कोई और पर्सन मिलेगा, कोई और उसका बॉयफ्रेंड बन जाएगा, कोई और उसके साथ ऐसा घूम रहा होगा। तो पर्सन किस हद तक, कितनी गहराई तक क्या सोच जाए, क्या स्टोरी मेकिंग कर ले, ये कोई नहीं बता सकता। इसलिए हम कहते हैं कि कभी भी किसी दो लोगों की पर्सनैलिटी कभी सेम नहीं होती है, ठीक है। तो इस केस में क्या है कि जो हम दूसरी लाइन बोल रहे थे, जितनी दूरी कोई पर्सन किसी और पर्सन से बना रहा है तो उसका दिल जो है और ज़्यादा ज़ोरों से अपनी दोस्ती के लिए, अपने उन लम्हों के लिए तरस रहा हो, ठीक है। ऐसा बिहेवियर इस पर्सन का होगा कि जो नया फ्रेंड नहीं बना पाया, that person is unable to make a new friend, और वो मूव ऑन नहीं कर पाया या कर पाई। तो दोनों ही केसेस में हम यहाँ पर सिचुएशन को पहले से प्रेडिक्ट नहीं कर सकते थे। आप ईशा किसी को बता सकते हो कि किसी के जाने के बाद पर्सन ये वाली बंदी मूव ऑन कर जाएगी बहुत आसानी से, या फिर ये जो है ये यादों की बारात में फंसा रहेगा? आप बता सकते हो किसी को देखकर ऐसा? नहीं ना। यही तो Psychology कहती है। और ये इसका पहला नोशन है जो आज के लेक्चर में मैंने डिस्कस करा कि हम यहाँ पर दोनों ही केसेस में जो बिहेवियर पर्सन का अकर हुआ, जो बिहेवियर की अकरेंस हुई, हम सिर्फ अकरेंस को ही एक्सप्लेन कर सकते हैं। यानी कि हम एक प्रकार से हमारी जो कॉमन सेंस है किसी के भी बिहेवियर को, किसी के भी रवैये को, किसी के भी व्यवहार को, स्वभाव को एक्सप्लेन करने के लिए, वो सिर्फ हाइंडसाइट के ऊपर ही बेस्ड होती है। और हाइंडसाइट या आप उसको अकरेंस का हो तो वो क्या होता है, वो होता है ईशा एक प्रकार से आफ्टर आउटकम। क्या होता है? आफ्टर आउटकम, यानी कि एक प्रकार से रिजल्ट, ठीक है। तो Psychology जो है, अगर हम इसे विज्ञान की तरह पकड़ें, और विज्ञान हमेशा चलता है प्रूफ पर, Psychology में भी जब हम इंसानों के बिहेवियर पैटर्न को पता लगाते हैं तो उसका भी साइंटिफिक बेसिस होता है, वो भी प्रूफ के बेसिस पर चलता है। तो हम यहाँ पर इंडिविजुअल के पैटर्न्स ऑफ बिहेवियर को देखते हैं, जो कि हम थोड़ा बहुत प्रिडिक्ट कर सकते हैं, लेकिन हम उसको एक्सप्लेन नहीं कर सकते आफ्टर द बिहेवियर अकर्स, क्योंकि पर्सन ने ऐसा क्यों बिहेव करा ये कोई कैसे बता सकता है, समझ रहे हो? हम प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि यार ये पर्सन की कितनी अच्छी दोस्ती थी, इसकी फ्रेंड से, ये स्टेटस लगाता था, ऐसी बातें होती थी, लेकिन अब वो जो है उसकी लाइफ से थोड़ा सा दूर है, उसकी फैमिली रिस्पॉन्सिबिलिटीज आ गई, उसको शादी करके जाना पड़ा, या फिर प्लेस चेंज हो गई उस पर्सन की, वो यूनिवर्सिटी के चक्कर में, कॉलेज के चक्कर में कंट्री उसने चेंज कर ली, दूसरी कंट्री में उसको डिग्री लेने जाना पड़ा। तो यहाँ पर हम बोल सकते हैं कि भाई इनकी इतनी गहरी दोस्ती को देखते हुए कि पर्सन जो है वो पक्का परेशान होगा या परेशान होगी। लेकिन एक जन इतना ईजिली मूव ऑन कर कर गया और एक जन अभी भी यादों की बारातों में फंसा हुआ है। हम इस बिहेवियर को प्रॉपर तरीके से एक्सप्लेन नहीं कर सकते कि ऐसा क्यों, जब इसकी फ्रेंड को इंडिया छोड़ने के बाद अमेरिका जाते हुए इतना फर्क नहीं पड़ता तो इसको क्यों पड़ता है? ये बात है और इसको कोई एक्सप्लेन नहीं कर सकता, क्योंकि इस पर्सन के मन में क्या चल रहा है ना, मन की बात यही इस, इसी पर्सन का मन जान सकता है। या ये इतनी आ, इतनी जल्दी मूव ऑन कैसे कर गई, ये इसका मन जान सकता है। ठीक है, तो दोस्तों अगर आप हमारे true IAS and PCS के कॉम्प्रिहेंसिव फाउंडेशन कोर्स को ज्वाइन करना चाहते हैं तो हमारा एक डेडिकेटेड फाउंडेशन कोर्स है for prelims, mains and optional. और ऑप्शनल में दोस्तों हमारे पास चार ऑप्शनल के कोर्सेज अवेलेबल हैं, law, psychology, history and PSIR। तो आप कमेंट सेक्शन में अपनी क्वेरी पूछ सकते हैं या फिर इस नंबर पे आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, मेरा पर्सनल नंबर है। और इन मटेरियल के अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो for one particular chapter you need to pay twenty one rupees, just scan the Q R code which is given on the screen. उसके बाद पेमेंट करने के बाद आप पेमेंट का स्क्रीनशॉट मुझे यहाँ पर भेज सकते हो टेलीग्राम पर या फिर व्हाट्सएप पर, और हमारी टीम जो है वो आपको डायरेक्टली पीपीटीज़ और पीडीएफ सेंड कर देगी। ठीक है, एक चैप्टर की जो प्राइस है वो ट्वेंटी वन रुपीज़ है। विजुअल मेमोरी आपकी काफ़ी अच्छी हो जाएगी क्योंकि टीम ने मटेरियल बहुत डेडिकेटेड तरीके से बना रखा है। हर एक जो चीज़ है वो साइड में एक्सप्लेनेशन की फॉर्म में विजुअल रिप्रेजेंटेशन से दे रखी है ताकि आपको एग्जाम में ये इमेजेस याद आ जाएँ और जल्दी आप अपना आंसर लिख सको। बाकी अगर आपको बुक से पढ़ना अच्छा लगता है, आपको आपके पास खुद के अपने मटेरियल है तो वो अलग बात है। तो इस डिस्कशन में दोस्तों फिलहाल इतना ही, और भी मज़ेदार डिस्कशन करेंगे अगले लेक्चर में। Thank you very much for discussion.